विपारी इस टेंग दोनों सरकारों से परेशान थे, पहले बाज़ पार अब उनका राज है, उससे पहले कॉंग्रेस ने कही वाज सरकारे चलाई है आज तक हम ने यह देख रहा कि सबसे जब जो परशानी हो रही है वो छोटे विपारी को होगी है उसको बड़ा नजर अंदाज करा जा रहा है हर तरफ से क्योंकि आज की डेट में जो बिजनस है वो बहुत डाउन हो गए है चोटे वपारी का घर चलाना मुश्किल है वारते जन्ता पाल्टी कॉंग्रस पाल्टी आई है तो वापारीयों को जो भी आज तक लड़ाई लड़नी पड़ी वो अपने ही दम पे लड़नी पड़ती है हमेशा कांग्रेस क्या ही सरकारे रही है जिसकी जो ने आज तक हमारे नान के लिए क्षाश यही माचल के लिए को खास काम नहीं किया है आज तक हमने यह देखा कि सबसे जो प्रशानी हो रही है वो छोटे वेपारी को हो रही है उसको बड़ा नजर अंदाज करा जा रहा है हर तरफ से कहीं भी हो गया क्योंकि आज की डेट में जो बिजनस हैं वो बहुत डाउन हो गय हैं छोटे वेपारी का घर चलाना मुश्किल हो गया तो इसके उपर कोई भी सरकार कोई खास ध्यान नहीं दे रही अगर ऐसा किया जाता है तो बहुत ही अच्छा कदम हो रहेगा अब हमारी इनसे बात भी बहुत अच्छा लगा मतलब अगर ऐसा चल वह तो बहुत मोका केजरी वाल को हमार को अच्छा लगा जैसे इन्होंने पंजाब में दिल्ली में विपारियों के लिए भी ये लड़ते हैं हम चाते हैं कि जैसे कल को कोई भी विपारी को दिक्कत आती है टैक्स की है कोई जैसी भी प्रोब्लम्स आती हैं कोई चलान वाले आ जाते हैं कभी कोई आ जाते हैं कभी कोई आ जाते हैं हम चाहते हैं कि इनको एक मोका दिया जाए जो इन्होंने अश्वाशन दिया है हम चाहते हैं कि इनको एक मोका दिया जाए कि यह हमारे साथ अच्छे उत्रेंगे जैसे यह दिल्ली और पंजाब में उत्रें हैं पर हम यह कहना चाह कि हिमाचल में भी ये काम हो और ये नहीं सोच विपारियों के लिए आए क्योंकि विपारियों के लिए सरकार कुछ नहीं सोचती है जो भी होती है सरकारी पेंचन होती है या नौकरी होती है कुछ भी होता है पर विपारियों के लिए आज तक ये सरकार ने किसी भी दोनों सर तीरत वो राय दी जाएगी और उन्हें बहुत अच्छी फैसिलिटी दी जाएगी पार्टी आम आदमी की पार्टी है जिसने के दिल्ली में केजे इवार सरकार ने काफी कुछ आम लोगों के लिए काम किये हैं जिसमें लोगों की आम जनता की भलाई भी हुई है इसलिए हम है कि ही माचल में भी इस बार जो है आम आदमी की पार्टी को एक मोगा दिया जाना चाहिए जिससे के वेपारियों के लिए और आम आदमी के लिए कुछ अच्छे काम हो सके हैं